यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसके 19वें अध्याय के 30वें वचन को भी हम लोग देखेंगे। और ये क्रूस पर से कहा हुआ छठवां वचन है। यहां पर लिखा हुआ है कि जब यीशु ने वह सिरका लिया तो कहा कि पूरा हुआ, और फिर सिर झुकाकर प्राण त्याग दिए। एक्चुअली पूरा हुआ यह शब्द बोला, और प्राण त्यागने के पहले एक और सातवां वाला वचन है, उसे भी देख लेते हैं। और यदि हम लूका रचित सुसमाचार उसके 23वें अध्याय और उसके 46वें वचन में आएंगे, तब वहां पर प्राण त्यागने से पहले जो शब्द कहा वो लिखा हुआ है कि हे पिता, मैं अपने आत्मा को आपके हाथों में सौंपता हूं। प्रभु यीशु ने वो सिरका लेने के बाद में, कुछ लोगों का कहना है, उन्होंने कहा कि गुस्से में कह दिया, मैं बहुत हो गया तुम्हारा अब, और इसलिए बस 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 करो ऐसा करके। पर ऐसा नहीं है, क्योंकि प्रभु यीशु ने क्रूस पर से बड़े तौल तौल करके सात, केवल सात वचन बोले हैं, सात वाणी बोले हैं, और सातों वचन में प्रेम ही दिखाई देता है। ये सारे वचन परमेश्वर के करीब लेकर आ रहे हैं, धिक्कारने वाले नहीं है, डांटने वाले नहीं है। तो ये जो पूरा हुआ कह रहा है, यह भी ऐसा ही कुछ वचन है जो परमेश्वर जिसके द्वारा हमसे कहना चाहता है। परमेश्वर ने जब यीशु को इस संसार में भेजा था, तब एक खास इच्छा से भेजा था। और जब परमेश्वर अपने बेटे को मंदिर में देखता है, जब वो पहली बार मंदिर में गया और वहां पर उसको यशायाह की पुस्तक दी गई, और वो यशायाह की पुस्तक के 61वें अध्याय को खोलता है और उस 61वें अध्याय में का यह भाग पढ़ता है, प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है, क्योंकि यहोवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया और मुझे इसीलिए भेजा है कि।
और उस, उसके बाद में एक सूची है, खेदित मन के लोगों को शांति दूं। और प्रभु यीशु ने अपने सेवकाई में इस काम को किया कि बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करूं। और प्रभु यीशु ने अपने सेवकाई के दौरान यही किया कि यहोवा के प्रसन्न रहने के वर्ष का और हमारे परमेश्वर के पलटा लेने के दिन का प्रचार करूं। समय नहीं है कि इस वाले वचन को बहुत डिटेल बताऊं, लेकिन प्रभु यीशु ने जो सेवा काल का उनका बोलना था, प्रचार करना था, परमेश्वर के राज्य के बारे में बताना था, उन्होंने परमेश्वर के अनुग्रह के बारे में बताया और न्याय के बारे में भी बताया। लेकिन ग्रेस के लॉन्ग टर्म के बारे में देखिए क्या लिखा है, प्रसन्न रहने का वर्ष परंतु पलटा लेने का दिन। यानी एक लंबा समय है जिसमें आज हम जी रहे हैं, परंतु अचानक एक दिन आ जाएगा जब न्याय का दिन होगा, वो पलटा लेने का दिन होगा और उस दिन न्याय हो जाएगा। और हम देखते हैं कि प्रभु यीशु अपने इन कार्यों को स्मरण कर रहे हैं आज क्रूस पर से कि मेरे परमेश्वर पिता ने मुझको क्या-क्या काम दिया था। सिय्योन के विलाप करने वालों के सिर पर राख को हटा करके सुंदर पगड़ी बांध दूं। परमेश्वर पर नजर लगाकर जो पश्चाताप करते हैं, जो अपने पापों की क्षमा के नियत सिय्योन की ओर देख रहे हैं, उन पर उद्धार की सुंदर पगड़ी को बांध दूं। उद्धार का टोप पहनाने की बात कह रहा है। उनका विलाप दूर करके उनको हर्ष का तेल लगा दूं और उनकी उदासी हटाकर यश का ओढ़ना उड़ा दूं। स्वर्ग राज्य में सिंहासन के सामने जितने भी लोग खड़े हैं, बाइबल बताती है वो अपने मैले चिथड़ों में नहीं है, परंतु प्रभु यीशु मसीह के द्वारा दी हुई धार्मिकता की सफेद चादर ओढ़े हुए हैं। तो प्रभु यीशु ने आज उस कार्य को भी पूरा किया। और भी बहुत सारी बातें हैं जो इस प्रकार से यीशु ने कहा, जो उन्होंने अपनी सेवकाई के पहले दिन मंदिर में खड़े होकर के बोला था, और लोगों ने यह वचन कई बार सुना, लेकिन आज पहली बार बोला कि आज हमने पहली बार इसे अधिकार पूर्वक बोलते हुए सुना और सबकी आंखें यीशु की ओर लगी रही। प्रभु यीशु ने अपने जीवन में और भी बहुत सारी बातें पूरी की जो परमेश्वर ने कहा था यह मसीह की पहचान होगी। परमेश्वर ने कहा था मैं खुद तुम्हें एक चिन्ह दूंगा, यशायाह का सातवां अध्याय, और देखो एक कुंवारी गर्भवती होगी और वो एक पुत्र को जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखा जाएगा, परमेश्वर हमारे साथ।
और हम जानते हैं प्रभु यीशु किस खानदान से जुड़ते हैं। वैसे तो वो परमेश्वर के पुत्र हैं और अगर पुरुषों के बीच को देखा जाए तो नहीं तौल सकते, लेकिन वो यहूदा के वंश के गिने जाते हैं, वो अब्राहम के वंश के गिने जाते हैं, दाऊद की संतान कहलाते हैं और उसी के वंश में पाया जाता है यूसुफ, जिसका नाम उसे दिया जाता है, लेकिन बाइबल उसे मरियम का पुत्र बोलती है। मसीह, मसीह जो होगा, जिसके लिए परमेश्वर ने कहा था, वो एक स्त्री का बीज होगा। उत्पत्ति के तीसरे अध्याय में वहाँ से बताया गया था कि वो कौन होगा, और इन सारी भविष्यवाणियों को पूरा करते करते यहाँ तक पहुँचा, यहाँ तक कि वो बैतलहम में पैदा होगा, किस समय पैदा होगा, यरूशलेम में जब प्रवेश करेगा तो गधे पर, गधे के बच्चे पर बैठ करके प्रबंध करेगा, अ, अ, भीतर आएगा। ये सारी बातें भी यीशु के बारे में लिखी गई थी। आज प्रभु यीशु क्रूस पर एक और काम कर रहे हैं। वास्तव में जिस काम के लिए थे, अपने आप को बलिदान करके मनुष्य को पाप के बंधन से छुड़ाने के लिए। प्रभु यीशु मसीह का लहू एक पवित्र मनुष्यों का लहू है। इब्रानियों का नौवां अध्याय और बाईसवां वचन बताता है कि व्यवस्था के अनुसार प्राय सभी वस्तुएँ लहू के द्वारा शुद्ध की जाती है और बिना लहू के बहाए पापों की क्षमा नहीं होती। इब्रानियों नौ बाईस। और यही कारण है कि लोग लहू को बड़ा इंपॉर्टेंस देते हैं कि लहू के द्वारा हमारी शुद्धता है। लेकिन इब्रानियों के ही दसवें अध्याय और चौथे वचन में लिखा है कि बैल और बकरों के लहू से इंसान के पाप क्षमा नहीं होते। उसके लिए तो इंसान का लहू जरूरी है। और आज प्रभु यीशु उसी कार्य को पूरा कर रहे हैं। चौथी बात, प्रभु यीशु आज शैतान के डंक का भी नाश कर रहे हैं। पहला यूहन्ना तीन आठ को भी अगर देखें तो पता लगता है कि प्रभु यीशु शैतान के कार्यों का भी नाश करने के लिए आए थे। और शैतान का कार्य क्या है? एक ही है, नाश करना। कैसे? पाप की प्रभुता को बढ़ा करके, लोगों को पाप में दबोच करके, लोगों को फुसला करके। लेकिन आज प्रभु यीशु जो कार्य को कर रहे हैं उसके द्वारा शैतान डिफीट हो रहा है। जो गलती आदम से उत्पत्ति तीन में हो गई थी, अदन की बारी में हो गई थी, आज गलगथा में उसको रिपीट नेगेटिव डायरेक्शन में मानो किया जा रहा है और शैतान की बर्बरता वाली सरदारी को हटा करके वापस शैतान को पांवों के नीचे डाल दिया जा रहा है।
प्रभु यीशु ने अपने जीवन काल के इन सारी बातों में यह स्पष्ट किया, साबित कर दिया कि वही है जो परमेश्वर का भेजा हुआ मसीह है। आज क्रूस पर चढ़ने के पहले यह बात लोगों को बहुत स्पष्ट मालूम हो जाना जरूरी था, और यही कारण है कि प्रभु यीशु क्रूस पर से कहते हैं कि पूरा हुआ। आया था जिस काम को करने, आज क्रूस से कह रहा। आया था जिस काम को करने, आज क्रूस से कह रहा। और प्रभु यीशु के मुंह से यही एक छोटा सा शब्द निकलता है कि पूरा हुआ। लेकिन एक प्रश्न मेरे और आपके लिए जरूर छूटता है कि प्रभु यीशु ने तो अपना गिफ्ट दे दिया, बलिदान करके दे दिया, अटोनमेंट का गिफ्ट दे दिया, प्रायश्चित का गिफ्ट दे दिया, लहू का छिड़काव दे दिया, लेकिन इसके बाद एक प्रक्रिया होती थी कि उस एक्सेप्ट किए गए लहू को महायाजक मंदिर के बाहर ला करके छिड़कता लोगों पर। क्या हम उस भीड़ में शामिल हैं? क्या हम आज उस मंदिर के सामने पाए जाते हैं जिस पर यीशु के लहू का छिड़काव हुआ है? क्या हम पर प्रभु यीशु ख्रीस्त के लहू का निशान है? क्योंकि बाइबल बताती है जिसके दरवाजे पर यीशु का लहू है उसके घर में मौत नहीं है। प्रभु यीशु के दूत जिस दिन लेने के लिए आएंगे, वो हमारी किवाड़ों पर, वो हम पर शायद यही चिन्ह देख रहे हैं। और जितनों के पास में प्रभु यीशु का लहू है, उतनों को वो अपने साथ बादलों पर लेकर के जाएंगे। तो वास्तव में ये तब पूरा हो जाएगा जब मैं इसमें शामिल हो जाऊं। आइए हम प्रार्थना करें। प्रेमी परमेश्वर पिता, आपके इन पवित्र वचनों के लिए धन्यवाद के साथ आते हैं प्यारे प्रभु, और आपके इस वचन के लिए धन्यवाद कि आपने पूरा कर दिया। हम भी यही शब्द कहना चाहते हैं, हाँ यीशु, आपने पूरा किया है, सब कुछ पूरा किया है, मेरे उद्धार को पूरा किया है, मेरे, मेरे नजात को पूरा किया है, मुझको आजाद किया है, मुझे पाप के डंक से छुड़ाया, मेरे ऊपर पाप अब प्रभुता न करेगी, लेकिन अब मैं आपके पास आकर के खड़ा होना चाहता हूं। हे प्रभु, हमारी विनती को आज आप ग्रहण करिए, प्रभु यीशु के नाम में, आमीन।